आइए दोस्तों, रोहित, मोहित, गोलू, चंदन, पिंटू, इन भाइयों का जवाब आज इस वीडियो में मिलने वाला है। तो इन भाइयों का कहना यह है कि भैया मुझे ना parimey sankhya समझा दीजिए। तो आइए इनकी comment को शानदार तरीके से पूरा करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है, parimey sankhya. parimey sankhya जिससे हम इंग्लिश में बात करें तो परिमेय का होता है रेशनल और संख्या का क्या होता है नंबर। ओके, तो ये चीज़ आपको समझ आ गया होगा। तो चलिए यहाँ पर आगे हम बढ़ते हैं और हाँ, परिभाषा देखकर आपको बिल्कुल डरना नहीं है। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है, वैसी संख्या जो p बटा q के रूप में लिखा जाता हो लेकिन q का मान जीरो नहीं होना चाहिए और p और q क्या होनी चाहिए, पूर्णांक होनी चाहिए। तो इसको समझना कैसे, यहाँ पर देखिए, आपको मैं यहाँ पर पढ़ा तो आपको समझ नहीं आया होगा, लेकिन आप उदाहरण में जैसे ही दूंगा ना आप बिल्कुल समझ जाइएगा। जी हाँ, यहाँ क्या कह रहा है, p बटा q के रूप में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर लिखा पाँच बटा दो, ये आपको p बटा q के रूप में है या नहीं, यानी कहने का मतलब यह है कि p बटा q इस तरह से होता है, यानी p का मान कितना हो गया, पाँच हो गया, और q का मान कितना हो गया, दो हो गया। ये यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये p बटा q के रूप में, यानी ये भिन्न के रूप में है। जरा सा इसको साइज और हम छोटा करते हैं, आप वीडियो की क्वालिटी को बढ़ा लीजिए। यहाँ पर क्या हो गया, पाँच बटा दो आपका क्या है, एक parimey sankhya है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दस बटा चार, ये आपका क्या है, एक parimey sankhya है। ये क्या है, ये आपका एक parimey sankhya है। और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं, लेकिन क्या यहाँ पर लिखा हुआ है, लेकिन q का मान जीरो नहीं होना चाहिए। मतलब ये कि यहाँ पर देखिए, मानते हैं पाँच है, पाँच क्या है, एक पाँच एक क्या है, parimey sankhya है। कैसे गाइज, यहाँ पर मैंने अगर एक लिख देता हूँ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एक, तो ये हमारा क्या बन गया, parimey sankhya बन गया। क्यों? क्योंकि ये भिन्न के रूप में है, यानी कह सकते हैं p यहाँ हो जाएगा और q यहाँ हो जाएगा, यानी p बटा q के रूप में है। ओके, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। और यहाँ पर आपको बता दूँ, यहाँ पर आगे कह रहा है लेकिन q का मान जीरो नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर पाँच बटा जीरो अगर हम लिख देते हैं तो ये आपका parimey sankhya नहीं है। ओके, तो यहाँ पर आप आसानी से समझ गए। तो ये पाँच बटा जीरो क्या है, आपका parimey sankhya नहीं है। आप ऐसे भी लिख सकते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं छः बटा जीरो ये क्या है, एक आपका parimey sankhya नहीं है। ठीक है, यहाँ पर आप लिख सकते हैं एक बटा जीरो ये क्या है, ये भी आपका parimey sankhya नहीं है। तो parimey sankhya क्या है, तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं parimey sankhya जो p बटा q के रूप में हो। यहाँ पर देखिए, parimey sankhya वे संख्या जो p बटा q के रूप में लिखा जाता हो लेकिन q का मान जीरो नहीं होना चाहिए, मतलब ये कि नीचे जीरो नहीं होना चाहिए और p और q क्या हो, पूर्णांक हो। गाइज अब आप समझते हैं कि पूर्णांक आखिर है क्या, p और q क्या हो, पूर्णांक हो।
तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, पूर्णांक आपको एकदम समझ आ जाएगा। बेसिकली आपको पता ही होगा क्या रहा है पूर्णांक, बेसिकली आप सबको पता ही होगा। तो यहाँ पर पूर्णांक, अब पूर्णांक में यहाँ पर देखिएगा तो आपको यहाँ पर ये संख्या जो है ये क्या है, पूर्णांक है। कैसे? तो यहाँ पर देखिए माइनस वन है, माइनस टू है, माइनस थ्री है, माइनस फोर है, माइनस फाइव है और यहाँ पर जीरो है, फिर वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है। ये आपका क्या है, ये आपका पूर्णांक है। कैसे? क्योंकि देखिए यहाँ पर माइनस वन है, माइनस टू है, माइनस थ्री है, माइनस फोर है, माइनस फाइव है और साथ ही जीरो है और इसके बाद वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है। जाते जाते फाइव के बाद सिक्स, सेवन, एट, नाइन आप कुछ भी ले सकते हैं इत्यादि अनंत तक। तो यहाँ पर आपको ये समझना है कि यार देख सकते हैं कि माइनस वन भी है और एक भी है और जीरो भी है, तो ये सबका संग्रह ना आपको कहलाता है पूर्णांक। तो पूर्णांक आपको आया कि नहीं आया? लेकिन ध्यान देने वाली बात फिर ये है कि यहाँ पर देख सकते हैं minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, ये जो माइनस में जितने भी हैं ये आपको क्या है, ऋणात्मक पूर्णांक है। और जो प्लस में आपको दिख रहे हैं इसके आगे कुछ नहीं है, समझ वो क्या है, प्लस है। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये क्या है आपका धनात्मक पूर्णांक है। लेकिन अब बात आ जाता है कि हमारा जीरो क्या है, तो जीरो हमारा केवल और केवल पूर्णांक है, ना ही धनात्मक पूर्णांक है, सॉरी ना ही ऋणात्मक पूर्णांक है और ना ही धनात्मक पूर्णांक है। ये केवल और केवल क्या है, ये आपका पूर्णांक है। ओके, तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे। तो परिमेय संख्या आपको बिल्कुल आ गया हो, बस यहाँ पर ये चीज़ें ख्याल रखनी है कि पी और क्यू के रूप में हो, ठीक है, जैसे आप परिमेय संख्या में इजीली आप देख ही रहे होंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट दिन। अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीख मिल गया हो तो यार वीडियो पर एक लाइक मारना ज़रूर। Bye bye, take care, best of luck.